हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel EDU update. आज हम लोग बात करने वाले हैं एक, एक ऐसे सोसाइटी की, एक ऐसे लीग की जो कि रिसेंटली ही यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट हुई है और जिसका काफ़ी अच्छा नाम है ऑल ओवर इंडिया में, और जिसके अगर हम लोग चेयरमैन की बात करें वो काफ़ी वेल नोन पर्सनैलिटी है जिनका नाम है doctor colonel Bala Subramaniam sir. तो चलिए चलते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम हम लोग आज का वीडियो शुरू करते हैं। और आज का वीडियो है हमारा इन जो बालाजी सोसाइटी, Balaji University के अंदर जो चार कॉलेजेस आते हैं, जो चार कैंपस आते हैं, उनका कंप्लीट रिव्यू करने वाले हैं हम लोग, क्योंकि ये सारे ही एक ही लीग के अंदर आते हैं। सो, इनका कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस, इनका एलिजिबिलिटी, इनके कैप राउंड्स, इनका then Fee Structure और साथ ही साथ इनका Placements, ये सारों भी सारी भी चीज़ कंबाइन होती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। डायरेक्टली हम लोग जाते हैं कॉलेज की वेबसाइट पे, क्योंकि आपको पता है जैसे कि मैं डेटा से मिसलीड करना बिल्कुल भी पसंद नहीं करता और फैक्ट्स और फिगर्स पे ही मैं बिलीव करता हूँ। चलिए चलते हैं मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो यूनिवर्सिटी का नाम है Sri Balaji University Pune. ये Tathawade of Mumbai Bangalore express highway जो है उसके पास में ही है और ये काफ़ी अच्छे लोकेशन पे है। अगर इसके इमेजेस कुछ देखते हैं तो इस तरीके से कुछ कॉलेज का एम्बियंस है। ये काफ़ी ही क्लीन और काफ़ी ही ब्यूटीफुल कॉलेज है। मैं खुद भी यहाँ पे विज़िट किया हूँ एक दो बार। सो, काफ़ी ब्यूटीफुल कैंपस है यहाँ का। ये इस एक ही सिंगल कैंपस के अंदर में चार डिफरेंट बिल्डिंग्स है, चार डिफरेंट कॉलेजेस है, जो कि एक है BIMM, then BIHRD, then BITM और BIIB। सो इस तरीके के चार कॉलेजेस है जो कि एक ही कैंपस में रिसाइड करते हैं। चलिए अब हम लोग इसके डायरेक्टली वेबसाइट पे चलते हैं। सो वेबसाइट का लुक कुछ इस तरीके से दिया हुआ है। देखिए सामने एक ही इमेज में आपको चारों भी कॉलेजेस दिख जाएंगी, BIMM, BIMHRD, then BIIB and BITM। So इस तरीके से चार कॉलेजेस है विद इन अ सिंगल कैंपस। और अगर हम लोग नीचे चेक करते हैं तो ये उनके कुछ कॉलेजेस के डिटेल दिए हुए हैं, जिनके ऑल ओवर इंडिया में जितने भी ब्रांचेस है बालाजी सोसाइटी के अंडर में जो आते हैं उनके सारे का डिटेल यहाँ पे दिया हुआ है। साथ ही साथ अगर हम लोग नीचे में देखते हैं तो रैंकिंग एंड रिकॉग्नाइजेशंस के टैब है, जिसके अंदर क्लियरली मेंशन्ड है कि टाइम्स ऑफ इंडिया के हिसाब से ये टॉप 11 बी स्कूल्स में आता है, जबकि अगर times of India B school survey February 2020 में जो हुआ था उसके हिसाब से ये टॉप 3 प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर में इसकी रैंकिंग है। अगर बात करते हैं हम लोग AICTE एक्रीडिएशंस के बारे में, तो चलिए देखते हैं इनके जो चारों भी कैंपस हैं, इन चारों भी कैंपस के पास में इंडिविजुअल लेवल पे AICTE accreditation है कि because ये प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, सो AICTE accreditation होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है किसी भी कॉलेज के लिए, किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए। कॉलेजेस का एक तरीके का रैंकिंग डिसाइड करता है ये और एक तरीके का स्ट्रक्चर्ड करिकुलम डिसाइड करता है। साथ ही साथ अगर हम लोग देखते हैं तो देखिए हम चारों भी कॉलेजेस के पास में लेटेस्ट 2020 का AICTE accreditations हैं इनके पास में। अगर हम लोग हम कॉलेज का फाउंडर के बारे में चेक कर लेते हैं, जो कॉलेज के फाउंडर है, चेयरपर्सन है, उनका नाम है डॉक्टर कर्नल ए बालासुब्रमण्यम।
वो काफ़ी वेल नोन पर्सनैलिटी है ऑल ओवर इंडिया में, उनके काफ़ी मैगजीन्स के फ्रंट फेस रह चुके हैं ये सर। इन्होंने इंडियन आर्मी के लिए 28 इयर्स के लिए सर्व किया हुआ है। साथ ही साथ ये group captain as well as lieutenant colonel रह चुके हैं। सो इन्हीं के इंस्पेक्शन के अंदर में ही ये पूरा बालाजी सोसाइटी चलता है और प्यार से इन्हें बाला सर करके भी जाना जाता है। अगर हम लोग इनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का देख लेते हैं, इस यूनिवर्सिटी के अंदर आपको एडमिशन लेना है तो हम लोग as eligibility criteria for open candidate it's fifty percentile fifty percentage in graduation under graduation course, while for S C S T and scheduled tribes it is of 45%. Other than that they have a facility for working professionals as well. Uh, so वो एग्जीक्यूटिव MBA करके जो कोर्स रहता है वो प्रोवाइड करते हैं फॉर द एम्प्लॉयज़ who are having an industrial experience of two to three years at least. So uh, अगर हम लोग यहाँ पे स्पेशलाइजेशंस की बात कर सकते हैं तो ये कॉलेज चार टाइप का स्पेशलाइजेशन प्रोवाइड करता है: marketing, human resource, finance, operations and systems. So इस तरीके के कुछ और साथ ही साथ हाँ ये इंटरनेशनल बिजनेस भी प्रोवाइड करता है। सो, ये जो चार कैंपस है, ये चारों कैंपस का मिला के ये कुछ स्पेशलाइजेशंस है जो कि ये पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है। अगर हम लोग बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस इनका कुछ आ, अलग सा है। ये कॉलेज खुद खुद का सिलेक्शन प्रोसेस फॉलो करता है। इसके अंदर कुछ तीन राउंड रहते हैं। एक रहता फर्स्ट रहता है written examination, then group discussion, then personal interview. तो रिटन एग्जामिनेशंस में ये लोग एक ऐसे लिखवाते हैं, कोई पर्टिकुलर टॉपिक दे देते हैं and you have to write essay of more than three hundred words. और साथ ही साथ ग्रुप डिस्कशंस के अंदर they are going to give you twenty five to thirty minutes for each particular group, uh, and the group will be of size 10 to 12 students in each group. So ये वहाँ आपको कोई टॉपिक दिया जाएगा और साथ ही साथ आपको उस पर ग्रुप डिस्कशन करना है। उसके बाद में पर्सनल इंटरव्यू होता है, तो रैंडमली स्टूडेंट्स को अलग-अलग लेक्चरर्स के पास में भेजा जाता है, वहाँ पे उनके साथ में उनका पर्सनल इंटरव्यू होता है। सो बेस्ड ऑन that उन स्टूडेंट्स को सिलेक्ट करना नहीं करना वो सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी रहती है। उसके बाद में सिलेक्ट हो भी जाता है तो ऑल फोर कैंपसेस में से कौन सा कैंपस पर्टिकुलरली वो स्टूडेंट को दिया जाता है। सो, इस तरीके से कुछ सिलेक्शन क्राइटेरिया रहता है। और ये पट ये कॉलेज तो बेस्ड है पुणे में, बट यहाँ पे यहाँ यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए काफ़ी सारे सेंटर्स क्रिएट किए जाते हैं। ऑल ओवर इंडिया में थर्टी वन टोटल सेंटर्स रहते हैं जहाँ पे इसके इंटरव्यू प्रोसेसेस होते हैं। ये कॉलेज कोई भी स्कोर एक्सेप्ट करता है, C MAT, C E T, XAT, MAT, CAT, ये कोई भी स्कोर्स एक्सेप्ट कर लेता है, बट ये कॉलेज में स्कोर्स का उतना वेटेज नहीं रहता है as compare to G D P I. But हाँ, अगर हम लोग कहते हैं, कॉलेज का कहना है कि ये लोग कोई भी डिफरेंस क्रिएट नहीं करते हैं चारों भी कैंपसेस से, बट ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लेवल पे डिफरेंस हो ही जाता है। इस बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। अगर हम लोग चलिए हम चलते हैं Fee Structure को देखने के लिए। फर्स्ट ईयर का इसका टोटल फीस है three lakh seventy eight thousand और साथ ही यहाँ पे सिक्सटी सेवन थाउजेंड कुछ ऐसा अमाउंट है जो कि एक्स्ट्रा पे करना होता है यहाँ पे, वो लोग उसे एज ए न्यूज़पेपर, लाइब्रेरी और मेंटेनेंस और लैब मेंटेनेंस इस तरीके से वो लोग एक्स्ट्रा कैश लेते हैं सिक्सटी सेवन थाउजेंड। वही अगर हम लोग सेकेंड ईयर का देखें तो भी three lakh seventy three thousand, then twenty seven thousand वापस एक्स्ट्रा लेते हैं जो कि newspaper charges, text book charges and life insurance वगैरह का यहाँ पे रहता है। सो कुछ ट्वेंटी सेवन थाउजेंड आपको सेकेंड ईयर भी एक्स्ट्रा पे करना होता है। और साथ ही साथ यहाँ पे क्लियरली लिखा है a life time membership fee of rupees twenty five thousand. So हर एक स्टूडेंट से ये भी ली जाती है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड एक एक्स्ट्रा अमाउंट। सो ओवरऑल आपका नाइन लाख यहाँ पे फीस पड़ जाता है। अगर हम लोग यहाँ पे हॉस्टल वगैरह सब कुछ पकड़ के अगर हम लोग सोचे तो फिर कुछ यहाँ पे ज़्यादा चले जाएगा। बट अगर हम लोग सिर्फ कॉलेज फ़ीस का देखते हैं तो यहाँ पे नाइन लाख के पास पास में आपका हो जाएगा। और अगर हम लोग रहना खाना देखते हैं पुणे, पुणे एज एन अगर हम लोग एक्सपेंसेस के हिसाब से देखते हैं तो करीबन आपका दस साढ़े दस लाख में आपका सारा कंप्लीट टू इयर्स का कोर्स आपका हो जाएगा। और अभी चलिए हम लोग देखते हैं कि इसका किस तरीके से अप्लीकेशन होता है और कहाँ से ये अप्लाई किया जा सकता है। तो कॉलेज की वेबसाइट में यहाँ पे क्लियरली लिखा होता है कि अप्लाई now for MBA. तो हर साल इसका फेब्रुअरी तो मार्च में इसका राउंड शुरू होते हैं कॉलेज के और उस राउंड्स के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होता है। तो चलिए हम लोग अब हम लोग देखते हैं इसके Placements के बारे में। Placements इसका चारों भी कॉलेजेस का कंबाइंड प्लेसमेंट होता है और किसी को भी इनका कहना है, कॉलेज वालों का कहना है, कॉलेज के कम्युनि एडमिनिस्ट्रेशन का कहना यही है कि हम लोग किसी भी हिसाब से स्टूडेंट्स को डिवाइड नहीं करते, सभी को इक्वल मानते हैं। बट ये कहीं ना कहीं डिफरेंस हो ही जाता है। जस्ट because अगर आपको ऐसा लगता होगा कि डिफरेंस नहीं क्रिएट होता है तो आप कभी लेक्चरर से पूछ के देखना कि किस तरीके से ये लोग स्टूडेंट्स को वेराई करते हैं कि अगर अगर स्टूडेंट विलिंगली जाना चाहता है BIMM में ही पर्टिकुलरली तो फिर क्यों उसे BITM और BIIB में भेजा जाता है। सो इस तरीके से कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो डिफरेंस क्रिएट हो ही जाता है। सो बट अगर हम लोग देखते हैं तो ओवरऑल अगर हम लोग देखा जाए तो सभी का एक समान रिजल्ट आ ही जाता है। यहाँ पे अगर हम लोग प्लेसमेंट का देखते हैं तो ये कॉलेज क्लेम करती है सिक्स टू सेवन लाख और हाँ यहाँ पे कैंपस इतना अच्छा है, इनका करिकुलम बहुत अच्छा है। जस्ट because ये काफ़ी स्ट्रिक्ट और डिसिप्लिन्ड कॉलेज है। यहाँ थ्री सिक्सटी फाइव वर्किंग डेज़ का रूल है। यहाँ पे no weekends, no leaves, no holidays, no vacation, no festival, कुछ भी नहीं होता है। हाँ, आपको कोई फेस्टिवल लीव नहीं मिलेगी आपको। हाँ, अगर आप यहाँ पे कॉलेज में एडमिशन लेते हो तो आपको टू इयर्स के बाद में ही आपको घर जाना है, आपने यही सोच के एडमिशन लेना है। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे इतने सारे कैंपस स्टूडेंट्स के जो भी कैंपस में प्लेस्ड हुए हैं वो सारे स्टूडेंट्स का डिटेल दिया हुआ है, साथ ही साथ यहाँ पे कंपनीज़ के डिटेल दिए हुए हैं। तो काफ़ी अच्छे अच्छे ब्रांड नेम्स यहाँ पे आते हैं, Amazon, T C S, Tata, then Infosys, Deloitte, Schlumberger etcetera. तो इस तरीके से कुछ रिक्रूटर्स हैं इस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के। अगर हम लोग देखते हैं इसके पास्ट रिजल्ट्स तो पास्ट रिजल्ट्स भी यूनिवर्सिटी ने जो वेबसाइट है वो काफ़ी अच्छी डिज़ाइन की हुई है। इसके अंदर आपको हर एक डिटेल मिल जाएगा, हर एक स्टूडेंट का जो पास्ट टेन ईयर्स में, पास्ट फाइव ईयर्स में प्लेस्ड हुआ है इस कॉलेज से। सो आपको बिल्कुल भी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, ये कॉलेज कंप्लीट पैसा वसूल है। अब हाँ हाँ आपको यहाँ पे एक चीज़ अपना देना होगा जो कि है एफर्ट्स। अगर हम लोग कॉलेज का ओवरऑल रिव्यू देखें तो ये काफ़ी अच्छी कॉलेज है और हाँ, यहाँ पे एडमिशन लेना डेफिनेटली वर्थ इट रहेगा बिकॉज यहाँ का एजुकेशन स्टैंडर्ड काफ़ी ज़्यादा हाई है एज़ कंपेयर टू हम लोग अदर यूनिवर्सिटीज़ का भी कंपेयर करते हैं, बिकॉज यहाँ का जो करिकुलम है वो डिमांड के हिसाब से टाइम टू टाइम अपडेट करते रहता है। तो ये था आज का हमारा Sri Balaji University के बारे में रिव्यू। दोस्तों आपको कैसा लगा आप comment बॉक्स में ज़रूर
लिखिएगा। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, थैंक यू सो मच।